जी नमस्कार दोस्तों, स्वागत है इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम लोग NCERT 12वीं कक्षा का हिंदी स्टार्ट कर रहे हैं। और यहाँ पे बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि गद्य खंड का लेखक और कहानी का नाम पूछा जाता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और वो आपका एग्जाम में दो मार्क्स का हो जाता है। तो आप इस वीडियो को देखने के बाद आपका पूरा का पूरा क्लियर हो जाएगा, गद्य खंड का कहानी एवं लेखक का नाम क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो ये Arts एवं Science दोनों के लिए है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। उसके पहले यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और इसी तरह वीडियोस को पाने के लिए आपकी तैयारी करवाएंगे। तो चलते हैं इसके इसके गद्य खंड और कहानी के लेखक और कहानी का नाम को याद करते हैं। बहुत शानदार ट्रिक्स होगा, बहुत शानदार होगा। आपके सामने हमारा गद्य खंड का आ चुका है और एक साइड में हमारा लेखक का नाम है। ये आपका 12वीं कक्षा का दिगंत भाग 2 चल रहा है। ठीक है, यहाँ पे पहला है बातचीत। बातचीत का लेखक कौन है? ये है बालकृष्ण भट्ट। कैसे याद करेंगे? बातचीत करने के लिए बालकृष्ण बनना पड़ता है, यानी कि बातचीत का यानी बालकृष्ण भट्ट। ऑप्शन नंबर आपका ये आपका बालकृष्ण भट्ट आपका हो जाएगा, बातचीत का लेखक बालकृष्ण भट्ट। दूसरा है उसने कहा था, उसने कहा था, उसने क्या कहा था? तो उसने कहा था कि चंद्रधर शर्मा घर गुलेरी पैदा हुआ है। क्या कहा था? उसने कहा था कि चंद्रधर चंद्रधर शर्मा घर गुलेरी पैदा हुआ है, यानी कि उसने किसका हो जाएगा? उसने चंद्रधर शर्मा गुलेरी आपका राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा है आपका तीसरा संपूर्ण क्रांति। संपूर्ण क्रांति कहा है जयप्रकाश नारायण। संपूर्ण क्रांति करना है तो मुझे प्रकाश जलाना पड़ेगा और नारायण नारायण करना पड़ेगा, यानी कि जयप्रकाश नारायण। तो आपका ऑप्शन यानी कि तीन का आपका जयप्रकाश नारायण, यानी संपूर्ण क्रांति का लेखक कौन हो जाएगा? जयप्रकाश नारायण। अगला है अर्धनारीश्वर। अर्धनारीश्वर आधा नारी है ना, आधा नारी किसका था? तो जब राम राम जब थे है ना, रामधारी सिंह दिनकर साहब, उनका आधा नारी यानी कि अर्धनारीश्वर थे, है ना। यहाँ पे आपका रामधारी सिंह हो जाएगा आधा नारी यानी आधे आधा नारी का ईश्वर, है ना, आधा नारी का ईश्वर कौन थे? रामधारी सिंह दिनकर, यानी कि आपका अर्धनारीश्वर का लेखक कौन हो जाएगा? रामधारी सिंह। अगला क्या है आपका? रोज। आपका क्या है अगला? रोज। रोज का क्या मतलब है? रोज का लेखक है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, है ना। तो ये कैसे याद करेंगे? तो ये रोज यानी कि रोज अगर हमको क्या करना है, हीरानंद सच्चिदानंद मतलब खुश रहना है और है ना, और यज्ञ करना है। क्या करना है? यज्ञ, है ना। क्या करना है हमको? खुश रहने के लिए हमको यज्ञ करना होगा, यानी कि अज्ञेय। क्या हो जाएगा आपका? सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, यानी आपका क्या हो जाएगा?
सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय किसका? रोज का, है ना। अगला है आपका छः नंबर का। अगला छः नंबर का क्या है? एक लेख और एक पत्र। क्या है? एक लेख और एक पत्र। एक लेख और एक पत्र का लेखक कौन हो जाएगा? भगत सिंह। जब भगत सिंह को फांसी दिया जा रहा था उस समय उन्होंने माँ को अपना एक पत्र लिखा था, एक लेख और एक पत्र। तो भगत सिंह कौन? एक लेख और एक पत्र किसने लिखा था? तो भगत सिंह। आपका हो जाएगा भगत सिंह आंसर। अगला क्या है? अगला है आपका ओ सदा नीरा। ओ सदा नीरा, यहाँ पे क्या है? जगदीश चंद्र माथुर। यहाँ पे देखिए माथुर की बात कर रहा है, चंद्र, चंद्र ओ सदा नीरा, है ना। चंद्र किसको नीरा होता है? तो वो जिसके सिर पर चंद्रमा हो, तो जिसके सिर पर चंद्रमा हो यानी जगदीश चंद्र माथुर, है ना। ओ सदा नीरा, तो आपका क्या हो जाएगा? जगदीश चंद्र माथुर। अगला है सिपाही का माँ। क्या हो जाएगा? सिपाही का माँ। सिपाही का माँ कौन था? मोहन राकेश, है ना। सिपाही का माँ था कौन? मोहन राकेश, है ना। यानी कि सिपाही जो किसका था, यानी कि मोहन राकेश सिपाही था, है ना, और मोहन राकेश सिपाही की माँ थी, है ना। तो इसीलिए मोहन राकेश हो जाएगा आपका आंसर। सिपाही के माँ का लेखक कौन हो जाएगा? मोहन राकेश। अगला है आपका प्रगीत और समाज। प्रगीत और समाज यानी नौ नंबर का, तो यहाँ का आंसर क्या हो जाएगा? नामवर सिंह। प्रगीत यानी कि प्रगीत और समाज, है ना, तो उसमें नाम बढ़ाना पड़ेगा, नाम को आगे बर लगाना पड़ेगा, यानी कि नामवर सिंह, है ना। आपका आंसर हो जाएगा रामबर सिंह। अगला क्या है? जूठन। जूठन कहने का मतलब जूठन हो जाता है ना, तो जब जूठन हो जाता है तो वाल्मीकि जी ये नहीं खाते हैं, ओम ओम नहीं बोल सकते हैं, है ना। तो यानी कि जूठन मतलब ओम प्रकाश, क्या? ओम प्रकाश वाल्मीकि जी, है ना। क्या हो जाएगा आपका जूठन का लेखक कौन हो जाएगा? ओम प्रकाश वाल्मीकि। अगला क्या है? हंसते हुए मेरा अकेलापन। तो हंसते हुए मेरा अकेलापन, तो जब हम लोग कोई खेलने लगते हैं, जब कोई खेला करने लगते हैं तो हम लोग हंसते हंसते खेलते हैं ना, तो हंसते हंसते क्या करते हैं? बर्तन मांज देते हैं, यानी कि मलयज, मलयज, है ना। क्या हो जाएगा? हंसते हंसते यानी बर्तन मांज देते हैं, यानी कि क्या होता है? हंसते हंसते हमारा अकेलापन का मतलब मलयज, है ना। किसका लेखक है? मलयज का। अगला क्या है हमारा? अगला है हमारे पास देखिए तिरिछ। क्या है? तिरिछ। तिरिछ का लेखक कौन है? उदय प्रकाश। तिरिछ का मतलब देखिए उदय प्रकाश, आपने देखा होगा सूर्य का उग-, उगने हुए, सूर्य का उगते हुए आपने देखा होगा, तो सूर्य जब उगता है तो वो तिरछा उगता है। कैसे भाई? तिरछा उगता है। तिरछा उगने का मतलब वो तिरछा दिखता है, इसीलिए उसको बोलते हैं उदय प्रकाश। तिर तिरछा कैसा, कौन सा प्रकाश कैसा उगता है? तिरिछ, तिरिछ यानी कि तिरछा, है ना। यहाँ पे आपका हो जाएगा तिरछा। अगला क्या है हमारा? शिक्षा। शिक्षा का क्या हो जाएगा? जय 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 श्री कृष्णमूर्ति, यानी कि जिद्दू। जय को, जय का मतलब होता है जिद्दू, कृष्णमूर्ति। इसका टाइटल होता है, मतलब शिक्षा किसको मिलेगा? जो कृष्ण का मूर्ति होगा। किसको मिलेगा? कृष्ण का मूर्ति होगा, यानी कि जे कृष्णमूर्ति, यानी कि जिद्दू। जे का फुल फॉर्म होता है जिद्दू, जिद्दू कृष्णमूर्ति। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। एक बार हम इनको रिवाइज कर लेते हैं, रिवाइज करेंगे बहुत तेज़ी से, देखिएगा एक बार क्या है यहाँ पे बातचीत, बातचीत का क्या हो जाएगा? बातचीत का आपका लेखक हो जाएगा बालकृष्ण भट्ट। अगला क्या है, उसने कहा था चंद्रधर शर्मा घर गुलेरी पैदा हुआ, यानी कि ऑप्शन बी आपका, यानी कि आपका क्या हो जाएगा? चंद्रधर गुलेरी शर्मा। अगला क्या है? संपूर्ण क्रांति। संपूर्ण क्रांति किसने किया था? जहाँ पे प्रकाश था, जयप्रकाश नारायण। अगला क्या है? अर्धनारी, आधा नारी वाला कौन था? रामधारी सिंह था, रामधारी था, है ना, राम जी थे। अगला था रोज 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 था रोग यज्ञ करो। ये देखो यहाँ पे देखिए हीरा सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, यानी क्या हो गया आपका? सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। अगला क्या है? ले, एक लेख और एक पत्र किसने लिखा था? भगत सिंह ने एक लेख और एक पत्र भी लिख दिया था। अगला क्या है हमारा? ओ सदा नीरा। ओ सदा नीरा के लिए क्या होगा? जिस नीरा कहाँ से मिलेगा? जहाँ पे चंद्रमा होगा, यानी कि चंद्र जगदीश चंद्र माथुर, देख लीजिए यहाँ पे। अगला है हमारा क्या? सिपाही की माँ। सिपाही का माँ कौन था? वो था आपका मोहन राकेश था सिपाही, और उसका माँ था सिपाही की माँ, यानी कि इसीलिए आपका क्या हो जाएगा? मोहन राकेश। सिपाही का माँ कौन? मोहन राकेश। अगला क्या है? प्रगीत और समाज। प्रगीत और समाज बढ़ाने के लिए नामवर लगाना पड़ेगा, यानी कि नामवर सिंह। अगला क्या है हमारा? जूठन। जूठन क्या है? जूठा होगा तो हमारा ओम प्रकाश, यानी ओम ओम नहीं बोल सकते हैं और प्रकाश भी नहीं होगा, यानी कि ओम प्रकाश वाल्मीकि। अगला क्या है? हंसते हुए मेरा अकेलापन। हंसते हुए मेरा अकेलापन का क्या हो जाएगा? मलयज, मल मल मतलब मल मल लेना है, हंस हंस के मल लेना है ना। अगला क्या है? तिरिस। तिरिस क्या होता है? मतलब तिरछा उगता है, उदय प्रकाश। उदय प्रकाश यानी उदय, उदय प्रकाश का उदय होगा तो क्या होगा? तिरछा होगा, यानी कि अब आपका हो जाएगा उदय प्रकाश तिरछा। जिस कृष्ण क्या हो जाएगा? शिक्षा का, शिक्षा का हो जाएगा आपका जय कृष्णमूर्ति, यानी कि जय कृष्ण जिद्दू कृष्णमूर्ति। I hope समझ में आ गया होगा, तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल के साथ जुड़ जाइएगा। अगला वीडियो हम काव्य खंड का देने वाले हैं, तो कमेंट करके बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद।